so hello guys and welcome back to the video तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 350 टर्बाइन्स लिमिटेट के बारे में और 350 टर्बाइन्स लिमिटेट का fundamental analysis as well as technical analysis price predictions नेखने वाले आए so बने रहे last time so without wasting any more time let's begin 350 टर्बाइन्स लिमिटेट के अगर fundamental analysis की बात की जाए तो देखो overall returns 423% इसने दिया है जबके all time low की बात की जाए तो 30 rupees all time low है और all time high की बात की जाए तो 231 rupees 70 पैसा इसने all time high लगाया है जबके current rate की बात की जाए तो देखो 197.20 इसका current rate देखने को मिल रहा है और company में किसी भी तरह का red flags देखने को नहीं मिल रहा है which is good 350 टर्बाइन्स लिमिटेड एक small cap company है जिसका market cap की बात की जाए तो 6430 करोड की है तो heavy electrical equipment की categories में देखने को मिलती है company और इसका peer ratio की बात की जाए तो देखो 62.51 है जबके sector speed 61.49 है और dividend yield 0.61% देखने को मिल रहा है 350 टर्बाइन्स लिमिटेड के अगर financials की बात की जाए total revenues 2018 की बात की जाए 759 करोड 2019 में 859 करोड 2020 की बात की जाए तो 841 करोड इसका revenues हुआ है then 2021 की बात की जाए तो 727 आल्मोस इसने revenues generations किया है और 759, 859 यहां से growth देखने को मिला था और 2020 से 2021 में इसका revenues देखो जाए तो यहां पर decline देखने को मिला है although यहां पर 2018 से 2021 तक अच्छा कासा इसने incline mode पर growth दिखाया है जो growth है increase हुई है लेकिन 2020 से 2021 में यहां पर decline देखने को मिला है 2021 के साल में और जबके net income के बात की जाय है तो 2018 में 96 करोड यहां पर इसका net income है और 2019 में 100 करोड और 2020 में 121.78 करोड और 2021 के बात की जाय है तो देखो 102.44 करोड है 102 करोड तो almost यहां पर revenue भी 2021 में decline देखने को मिला है और साथ ही income में भी हाँ पर decline देखने को मिला है 2021 के साल में although इसने तीन साल लगातार इसने profit कमाया net income और revenues में decline देखने को मिला है 2021 में हाँ पर decline देखने को मिला है इसके revenues में और net income में shareholding patterns की बात की जाया है तो 32 turbines के promoters की holding 67.78% है जबके mutual funds की बात की जाया है तो 12.38% other domestic institutions 0.27% foreign institutions की बात की जाया है तो 16.11% देखने को मिल रहा है और यहाँ पर जो है institutions की holding सबसे ज़्यादा देखने को मिल रही है which is as a plus point institutions की holding किसी भी companies के लिए as a fundamental strong होती है और 30E turbines limited में institutions की holding जो है भर भर कर देखने को मिल रही है और यहाँ पर बात की जाया retail and others की तो 3.46% देखने को मिल रहा है यहाँ पर इस company में retail and others की जो quantity से सबसे कम है और सबसे कम होना retail and others की quantity एक company के लिए बढ़िया होता है 30E turbines limited की अगर technical analysis की बात की जाया है तो देखो एक strong resistance zone देखने को मिल रहा था जोके already breakout है और breakout होने के बाद इसी same level पर as a support बहुत समय से यहाँ पर hold कर रहा है और RSI में देखो तो यहाँ पर divergence देखने को मिल रहा है bullish divergence और अच्छा खास है यहाँ पर support zone देखने को मिल रहा है और इसी same level पर moving average MA 50 weekly का zone भी देखने को मिल रहा है तो double support zone यहाँ पर देखने को मिलता है और support zone जो है एकदम strong हो जाता है as a confluence divergence और divergence भी हमें कह रहा है कि price जो है उपर जा सकता है तो अभी current rate जो है 30 turbines limited में 197 देखने को मिल रहा है और easily यहाँ पर 275 का level देखने को मिल सकता है आने वाले वक्त में तो company overall ठीक ठाक है free cash flow भी है और company में promoters की holding, institutions की holding और revenue income सभी के सभी यहाँ पर अच्छे कासे देखने को मिल रहा है तो आप इसमें investment का सूब सकते है 3020 turbines limited में तो guys इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको 3020 turbines limited का fundamental और technical analysis अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दो, share करो और subscribe कर दो चैनल को मिलते फिर किसी next वीडियो में till then take care